नमस्कार, आदाब, NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे Bhima Koregaon के दो सौवीं वर्षगांठ के समारोह के बाद देश के कुछ हिस्सों में जो हिंसा फैली, उसी संदर्भ में, उसी मामले में पिछले सप्ताह देश में पाँच गिरफ्तारियाँ हुई हैं। हम इसी के बारे में बात करेंगे और इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं civil rights activist Gautam Navlakha. NewsClick में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तो पहला सवाल इसी से शुरू करते हैं कि ये जो गिरफ्तारियाँ हुई हैं और इसमें इस गिरफ्तारियों के दौरान पुलिस को एक ख़त भी बरामद हुआ है और कहा जा रहा है कि उस ख़त में इस तरीके की साजिश के बारे में कहा जा रहा था कि प्रधानमंत्री मोदी को मारने की कोशिश की जाएगी। और तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? ये ख़त ऐसे मिलना और फिर इसको सार्वजनिक कर देना, ये किस हद तक जिम्मेदाराना था?
नहीं, ये हिंदुस्तान में ये हमने ये दे, हमने देखा है बार बार हर बड़े मामले में पुलिस लीक करती है बहुत सारी बड़ी सनसनीखेज खबरें जो कि ट्रायल और ट्रायल के दौरान कभी नहीं आती हैं, लेकिन ये मीडिया ट्रायल का एक हिस्सा बन जाती हैं। और हमारे यहाँ वैसे भी कॉरपोरेट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट का एक बड़ा हिस्सा इस तरह के सनसनीखेज उसको उछालने में बड़ा मददगार रहता है और उसमें नमक मिर्च लगाकर और बड़ा चढ़ा के रखने में। लेकिन जहाँ तक खत का सवाल है, वो तो शरद पवार, शिवसेना, ये तो इन्हीं के लोग हैं। इन्होंने इनका ही मानना है कि ये तो एक बकवास है और ये प्रोपागंडा के लिए आ, किया जा रहा है, इसमें कोई इसका इस, इसमें कोई दम नहीं है इस बात में। टेलीग्राफ ने तो दो बड़े रिटायर्ड पुलिस अफसरों के, जिन्होंने इस मतलब जो कि तथाकथित लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की आ, आ, के ऊपर सर्वेलेंस और इंटेलिजेंस गैदरिंग का काम कर, करते थे, उन्होंने तो इस बात पर ही सवाल उठाया कि ऐसी चिट्ठी उनके उनकी नज़र में तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि एक अंडरग्राउंड मूवमेंट खात करके सीपीआई माओइस्ट अपने लोगों का नाम इस तरह से खुल्लम खुल्ला लिखेगा। वो तो सूडोनिम में ही लिखते हैं अगर आदान प्रदान भी होता है। कहने का मतलब है इसके बारे में बहुत सारी हैं और वो चिट्ठी भी ऐसी लिखी गई है, उसी से पता लग जाता है ये फर्जी है, डेट्स क्लैश हो रही हैं, जिस तारीख को लिखी गई है और उसमें जिस चीज़ की तैयारी का जिक्र है वही बतलाता है कि इसमें अंतर्विरोध है। तो जिन्होंने भी बनाया है उनकी तरफ से मेरे ख्याल से बहुत सारी ऐसी गलतियां हुई हैं जो कि इसको फर्जी साबित करती हैं। लेकिन इसके पीछे एक वजह थी, जैसा मैंने कहा है। इसको बड़ा चढ़ाकर एक सनसनीखेज, एक तरह का एक माहौल क्रिएट करना कि नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ एक साजिश की जा रही है वगैरह, जो कि हमने गुजरात में भी कई बार देखा है और जो कि झूठा पाया गया। उनमें तो जिन बेचारों को पकड़ा भी, उसको बाद में तो जाकर मतलब अक्षरधाम वालों को ही देख लीजिए, उनको तो 2014 में मई में सुप्रीम कोर्ट ने उस दिन रिहा किया जिस दिन चुनाव की जीत की वो मिठाई बांट रहे थे BJP वाले। कहने का मेरा मतलब है कि ये पहले भी हम देख चुके हैं, लेकिन इनको उठाने के बाद आप जब इस तरह का एक माहौल क्रिएट करते हैं, होता ये है, और यहीं इस कानून की, खास करके अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट की खासियत आती है। होता क्या है, आप किसी को उठाने जाते हैं तो उसमें आपको पुलिस को वारंट की ज़रूरत नहीं है, नोटिस देने की ज़रूरत नहीं है। वो घर में घुसकर अगर अनलॉफुल आपने अपने एफआईआर में इस इनके प्रोविजंस का जिक्र किया है तो वो बेहिचक बेधड़क आपके घर के अंदर किसी भी वक्त पहुँच जाएंगे और आपको पकड़ के उठा ले जाएंगे।
आपने UAPA की बात की, अनलॉफुल प्रिवेंशन एक्ट की, तो इस एक्ट के बारे में हम थोड़ा सा बातचीत करते हैं कि कैसे ये जो एक्ट है इसमें जब आप टेररिस्ट वाली चीज़ भी जोड़ देते हैं, अगर आप इसके बारे में थोड़ा सा बताएं कि कैसे ये हमारे जो बेसिक ह्यूमन राइट्स है उनका भी उल्लंघन करता है कहीं कहीं।
आ, तो थोड़ा एक ब्रीफ हिस्ट्री में जाने की ज़रूरत है। 1967 में unlawful activities prevention act pass हुआ, लेकिन दो बार दो संसद में, तीसरे और चौथे संसद ने इसे पास नहीं होने दिया। इसका मतलब है कि जब ये उस बिल को ला रहे थे, परस्पर इतना विरोध था कि वो ला नहीं पाए दो संसद में। पांचवें संसद में जाके 1967 में इन्होंने ये पास करने में सफल हुए और उस वक्त वाई बी चौहान गृह मंत्री थे, उन्होंने आश्वासन दिया था संसद पर कि इसका नाजायज़ इस्तेमाल नहीं होगा वगैरह वगैरह, ये तमाम चीज़ें की गई थी। 1967 में जब ये आया तो इसका सीधा इस्तेमाल प्लेबिसाइट फ्रंट को रोकने के लिए किया गया जम्मू कश्मीर में चुनाव लड़ने से। खैर, वो अपना इतिहास है। 2004 में जब UAPA की सरकार आई, और ये इसको समझने की ज़रूरत है, UAPA की जब सरकार आई तो वो इस आश्वासन पर आई थी कि वो पोटा को खारिज कर देगी। तो उन्होंने खारिज ज़रूर किया, लेकिन पोटा के तमाम प्रावधान उन्होंने इंपोर्ट कर लिया अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट में। तो जिस एक्ट के तहत वैसे ही अनलॉफुल एक्टिविटीज़ के प्रावधान में के, के तहत अंतर्गत आप किसी भी संगठन को बैन कर सकते, प्रतिबंधित कर सकते थे, इस आधार पर कि सरकार की राय में फला संगठन देश की अखंडता, अखंडता, अखंडता और एकता के खिलाफ काम कर रहा है या उसकी कमज़ोर करने की कोशिश में है वगैरह वगैरह, इस तरह के अगर सरकार का मानना यह है तो वो किसी भी संगठन को बंद कर सकती है। इसमें टेररिस्ट प्रावधान लाने से, उसका जो डेफिनेशन जो टाडा और पोटा में रहा, लाने से इस एक्ट को और भी मजबूत बना दिया। इसका मतलब है कि दो ग्राउंड्स पर आप एक संगठन को बंद कर सकते हैं, एज अनलॉफुल एक्टिविटीज़ और दूसरी तरफ टेररिस्ट। और टेररिस्ट, टेररिस्ट अगर संगठन किसी, अ, सरकार ऐलान करती है तो उसमें कोई कारण बताने की ज़रूरत नहीं है, उसकी अपनी मर्जी, मात्र उनको उस संगठन का नाम अपने एक शेड्यूल लिस्ट है गृह मंत्री, म-, मंत्रालय में, उसमें ऐड करने की ज़रूरत है और वो संगठन प्रतिबंधित हो जाता है। हम उस जगह की बात कर रहे हैं जिस मुल्क में हम दारा, दावा करते हैं कि हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी है और रूल ऑफ लॉ है, कानून का राज्य है। इस मतलब सरकार की मर्जी आई, उन्होंने तय कर लिया। एक बार संगठन प्रतिबंधित हो जाता है, चाहे वो अनलॉफुल या टेररिस्ट, दो चीज़ें होती हैं। जो मामूली अक्यूज के राइट्स रहते हैं वो शिथिल हो जाते हैं। कैसे? पहले ये समझिए कि अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट में जैसे मैंने बतलाया है कि पुलिस को पूरी छूट रहती है कि जैसे ही किसी व्यक्ति का नाम दिया वो उसके घर में बगैर किसी नोटिस, बगैर किसी वारंट के घुस सकता है। ठीक है, पकड़ने के बाद उसकी पुलिस हिरासत में रहने की अवधि 30 से अधिक हो जाती है। जेल में एक व्यक्ति को मिनिमम 6 महीने और मैक्सिमम जितने भी साल लगे बेल मिलने या ट्रायल के कंप्लीट होने में, हिंदुस्तान में इनमें कई साल लगते हैं। तो आपको बेल नहीं मिल सकता है क्योंकि बगैर प्रोसिक्यूशन के इस व्यक्ति को कोई जज किसी अक्यूज को बेल नहीं दे सकता है, तो आपको बेल नहीं मिलता है। तो सुप्रीम कोर्ट कहते रहे कि bail is right, jail is, jail is exception. यहाँ उल्टा हिसाब चलता है, गंगा उल्टी बहती है यहाँ। अगर अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट आ गया, यहाँ आपको बेल नहीं मिलता है, आपको जेल मिलता है। और जेल से बेल मिलने में आपको कई साल का इंतज़ार करना पड़ता है कि किसी जज की मजाल नहीं कि वो दे दे और प्रोसिक्यूशन के, आ, आ, के, के मनाही के बाद वो कतराएगा करने से। इसका मतलब है कि एक, एक शख्स को आपने वैसे ही पनिश कर दिया बगैर किसी ट्रायल के। जिस तरह के प्रावधान इस्तेमाल किए गए इन पांचों के खिलाफ, जिसमें कि अनलॉफुल एक्टिविटीज़ का 13, 16, 17, 18, 18 बी, 38, 29, 40, इसमें 13 में 7 साल की सज़ा है उसके तहत, बाकी 16 से लेकर 18 तक में आजीवन कारावास पाँच साल मिनिमम से लेकर आजीवन कारावास तक मिल सकता है और अड़तीस, उनतीस, चालीस के तहत दस साल से लेकर चौदह साल तक की कड़ी सज़ा सुनाई जा सकती है, मात्र इस बात पर कि आप मेंबर हैं एक टेररिस्ट, तथाकथित टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के, और आप सपोर्ट कर रहे हैं उस फला टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के, या आप फंड रेज कर रहे हैं एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के। मैंने कहने का मतलब है कि किसी संगठन को आपने प्रतिबंधित कर दिया तो आपने एक नया जुर्म स्थापित कर दिया है और उस जुर्म के माध्यम से उनको जितनों को आप घेरे में ले सकते हैं ये कहकर उनके ऊपर आरोप मढ़ के कि ये जी मेंबर है, ये सपोर्टर है, ये फंड रेज कर रहा है एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन के लिए, और यही इनके खिलाफ, इन पांचों के खिलाफ किया गया है। और, और तो और अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट का मकसद कन्विक्शन रेट बढ़ाना नहीं है, क्योंकि 80% के केसेस में लोग रिहा हो जाते हैं आखिर में जाकर कई सालों के बाद।
इस पूरी गिरफ्तारी में भी जो शब्द सबसे ज़्यादा आ रहा था अर्बन माओइस्ट, शहरी माओवादी, तो ये एक रिलेटिवली नई टर्म है जिसका हवाला देकर बहुत सारे लोगों का मुंह बंद कराया जा रहा है दरअसल। और सरकार, आपको लगता है कि कहीं ना कहीं जो आपने प्रतिरोध की बात की, जैसे जनता में एक एक्ट प्रतिरोध की भावना काफ़ी बढ़ रही है, तो सरकार कहीं ना कहीं इस एक शब्द को आगे खड़ा करके वो सारा प्रतिरोध दबाना दबाने की कोशिश कर रही है, जिसमें दलित और आदिवासी बहुत ज़्यादा संख्या में है और किसान बहुत ज़्यादा संख्या में है। और क्योंकि शायद उनको लग रहा है कि हाँ अब वो जो 2014 की जो जीत थी वो शायद 19 में उस स्तर पर ना दोहरा सकें, तो उनके लिए ज़रूरी हो गया है कि ख़त्म किया जाए इन सारे प्रतिरोध।
ज़रूर इस बात में दम लगता है मुझे कि मुझे लगता है कि जितना असंतोष फैल रहा है सरकार की तरफ, इस तरह की कार्रवाइयाँ जब हो रही हैं और इस तरह के मतलब घिनौने चार्जेस बगैर किसी आ, मतलब एक एक बबल के समान है कि मैं आपने एक हवा में एक आरोप किसी को के ऊपर आरोप लगा दिया, एक मनगढ़ंत चिट्ठी पेश कर दी और एक हल्ला मचा रहे हैं, कुछ है नहीं। ये ज़रूर लगता है कि लोगों का जो असंतोष है उसको कुंठित करने के लिए इस तरह की एक छवि बनाने की कुछ और कोशिश की जा रही है कि जो प्रचारक की जो सरकार है नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में, वो उनके खिलाफ जो असंतोष है वो थोड़ा कुंठित हो और लोगों का ध्यान कहीं और हो जाए। ये शहरी माओवाद का जो दर्जा है जो कि प्रचारकों से शुरू हुआ और हमारे पुलिस वालों ने भी उसे अपना लिया है, जाहिर है क्योंकि उनके मुंह से यही बात निकल रही है। आपको याद होगा ये गिरफ्तारी के बाद रविंद्र कदम का जो स्टेटमेंट था वो लगता है कि उन्होंने अरुण जेटली का कॉलम पढ़कर इस्तेमाल किया है और ये बात ये लोग करते आए हैं। हमारे प्रधानमंत्री ने तो अरविंद केजरीवाल के खिलाफ ये ही आरोप लगाया था, क्योंकि जिन्हें अगर गोडसे पसंद है और जिन्हें गोडसे में कोई नज़र नहीं आता है, कोई आपत्ति नहीं है, उन्हें अर्बन माओवादियों को लेकर इतनी चिंता मेरे को समझ में नहीं आता है, क्यों खास करके उस दौर में जबकि हमारे राजनाथ राजनाथ सिंह और भाजपा के जितने भी प्रचारक हैं बार बार ये हवाला देते हैं कि जी माओवाद तो अब ख़त्म हो गया है, सड़ गया है, वो तो खात्मे की तरफ है। तो इतने परेशान क्यों हो रहे हो भैया? अगर वो ख़त्म हो रहे हैं और लोगों का उनके ऊपर भरोसा कम हो रहा है तो ये घबराहट क्यों? फिर ये शहरी माओ माओवाद के नाम पर ये ढिंडोरा इतना बनाने की ज़रूरत क्यों?
जी। एक अंतिम सवाल ये कि ये इस तरीके के जो कानून है, UAPA हुआ, टाडा पोटा के तरीके के कानून, ये जैसे कि आपने अपने अभी तक बताया कि ये कुछ ख़ास किस्म के लोगों पर ही लगा रहे हैं, लेकिन हमने हमारे ही देश में ये भी देखा है कि प्रवीण तोगड़िया जाकर अ, लोगों में उन्होंने कुछ सालों पहले त्रिशूल बांटे थे, तो जहाँ पे दरअसल वो एक्चुअली कह रहे हैं कि आप त्रिशूल एक हथियार की तरह आसानी से कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, या इस तरीके की जो घटनाएँ हैं उनकी सूचनाएँ हमें मिलती रहती हैं कि एक ख़ास मेजॉरिटी के लोग किस तरीके से हथियार बांटते हैं, तो उन पर ये लागू नहीं होते, उन पर लगाए नहीं जाते। तो अपने आप में इस तरह के कानून जो आप अनलॉफुल एक्टिविटीज़ को रोकने के लिए या टेररिज्म को रोकने के लिए लगाते हैं, वो अपने आप में कितने रेलेवेंट होते हैं एक डेमोक्रेसी में, जहाँ पे आप सरकार उनको बहुत आसानी से एक ख़ास तबके के खिलाफ यूज़ कर सकती
वही करते आई है, यही इसका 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 मकसद भी है, क्योंकि स्पष्ट रूप से इसका कभी इस्तेमाल नहीं किया जाएगा हिंदुत्ववादी आतंकवादियों के ऊपर जिनके खिलाफ घोर अपराध किया, जिन्होंने जिन्होंने बम डालकर नागरिकों की हत्या की है या बड़ी बड़ी साजिशों में शामिल हैं, उनके खिलाफ कभी नहीं किया जाए। उनके खिलाफ तो वैसे भी केस हमारी नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज ने तो कमाल किया है ना कि उन्होंने केस को ही कमज़ोर कर दिया, अपने ही केस को कमज़ोर कर दिया। तो ये तो ऐसे हैं जैसे कि अपनों के साथ कैसे व्यवहार किया जाता है, ये तो एनआईए हो, सीबीआई हो, हमारे पुलिस वाले आज वही दिखा रहे हैं हिंदुत्ववादियों के खिलाफ, इसलिए उनके खिलाफ कभी कार्रवाई नहीं की जाएगी। UAPA के दौर में भी बड़ी मुश्किल होती थी इनके खिलाफ कार्रवाई करने में, वो भी दस बार सोचते थे कोई कार्रवाई करने के पहले, और करा भी तो बड़े कमज़ोर और धीरे धीरे हिचकिचा कर किया जाता था, लेकिन उन्हें कभी दिक्कत नहीं हुई। मुसलमानों, दलित, आदिवासी या जो जिनकी जिनकी विचारधारा से उन्हें ख़ास परेशानी होती है, जिनकी समझदारी से या काम से उनको विशेष परेशानी होती है, उनके उनके खिलाफ जब उन्होंने हमेशा इस्तेमाल किया है। अब डेमोक्रेसी में इसकी जगह तो वैसे नहीं है, लेकिन बुर्जुआ डेमोक्रेसी एक अलग चीज़ है।
आ, ये पूर्ण रूप से डेमोक्रेसी नहीं है, ऐसा हमारा मानना है। अगर ये होता तो इस मुल्क में मतलब 50, लगभग 55% जो जेल में हैं वो मुसलमान, दलित, आदिवासी समाज से आते हैं, उनकी संख्या अधिक नहीं होती, जबकि जन, जनसंख्या के हिसाब से वो 40% से भी कम है। किन्हें सबसे बड़े अपराध, किनके खिलाफ जघन्य अपराध और अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट का इस्तेमाल होता है, वो भी आप देख लीजिए। ये भी इन्हीं तर्क तीन तबकों से आते हैं, या उस विचारधारा वाले लोग जिनकी, जिनकी बातों से सरकार परेशान होती है या आशंका के तौर पर एज ए प्रीएम्प्टिव मूव वो करती है। तो मेरे कहने का मतलब है कि ये, ये तो होना तो नहीं चाहिए, लेकिन होता है। आज दस दो हज़ार उन्नीस का चुनाव सर पर खड़ा है, मुझे लगता है आज वक्त सही है इन तमाम पार्टियों से फिर ये आग्रह करने का कि अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट की तरफ भी आप तवज्जो दें और इसे खारिज करने की भी आप आ, मन बनाएं, क्योंकि जैसे कि आपने टाडा और पोटा का विरोध किया, वैसे ही अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट का भी विरोध करने की आज ज़रूरत है, जिसका इस्तेमाल उन तमाम संघर्षों को कुचलने की, कुचलने की कोशिश है जहां लोग अपनी मांगों को लेकर लड़ रहे हैं।
हमारे साथ अपने विचार साझा करने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।